आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब मैं इस वाले जो वीडियो है इसका टॉपिक है PASH Bandhan भाग एक। तो मैं ये वाला जो कुछ वीडियोस PASH के ऊपर मैं बनाऊंगा। ये PASH एक प्रकार का बंधन है जो कि दोष होता है, और वो दोष दोष जो होता है जब तक वो कटता नहीं है तब तक चाहे कितना भी प्रयत्न कर लो, Sadhana में क्या जीवन में सफलताएं मिलती नहीं है। सही कार्य में नहीं मिलेंगी, गलत कार्य में हो सकता है सफलता मिल जाए। तो क्या है कि इसमें जैसे ऐसा समझ लीजिए कि जैसे किसी व्यक्ति, जैसे कि किसी जानवर को एक जो है एक रस्सी से बांध दिया जाए और उसको रस्सी से दूसरा सिरा जो है एक खूंटे में बांध दिया जाए उसको, तो वो एक जो है वो जानवर केवल चक्कर लगाता रहेगा खूंटे के चारों ओर, लेकिन वो आगे बढ़ नहीं पाएगा। उसका एक निश्चित दायरा होगा, उसी में वो कार्य करता रहेगा वो। तो PASH उसी तरीके के होते हैं, लेकिन पाशों के भी बहुत सारे प्रकार होते हैं कि किस जगह में PASH लगा हुआ है, किस जगह में कौन सी चीज़ का बंधन हो गया है। और ये बंधन जो है सामान्य टाउनी टुटके से या छोटी छोटी साधनाओं से या छोटे छोटे प्रयोगों से, इन सबों से जानने वाले होते नहीं हैं ये। इनके चूँकि जो ये दोष होते हैं कर्म के बंधन होते हैं, और ये कर्म के बंधन जो होते हैं सारे सारे के देवी देवताओं द्वारा लगाए जाते हैं। और उनमें से जो देवी देवता हैं, जो मैं ख़ास तौर पे आप देख रहे होंगे, जो वैदिक देवी देवताओं के बारे में मैं बता रहा हूँ, वो लोग जो हैं इस बंधन को करते हैं। पहले वाले जितने वीडियो होंगे वरुण देवता के देख लीजिएगा, अग्नि देवता के, सोम देवता के, ये सारे के सारे जो है मतलब धर्म की रक्षा के लिए हैं। और धर्म का मतलब ही होता है कि आपके सही कर्म हो, सत्कर्म जो है उसको ही धर्म समझा जाना चाहिए। और यह जहाँ पे भी एक जो है नियम भंग होते हैं वहाँ पे ये बंधन लग जाते हैं। अब जब ये बंधन लग जाते हैं, PASH से बांध दिया जाता है व्यक्ति, उसकी आत्मा को, तो क्या होता है कि उसको जो समझ में नहीं आएगा कि जीवन में मैं सब कुछ प्रयत्न कर रहा हूँ लेकिन सफलता क्यों नहीं मिल रही है। तो वो बंधन एक कारण होता है उसका। लोग अज्ञानतावश कई बार ऐसा भी सोच लेते हैं कि कोई भूत पिशाच का साया है या और किसी का साया है या किसी ने कोई तंत्र प्रयोग कर दिया है, उसकी वजह से रुकावट आ रही है। वो एक पार्ट हो सकता है, बट वो इसी का ही सब पार्ट होगा, यानी छोटा हिस्सा होगा। मूल रूप से जब ये मूल बंधन लग जाते हैं तो जैसे कि किसी को बाँध दिया जाए, उसकी ताकत ही कम हो जाए तो उस पर विभिन्न शक्तियाँ आक्रमण कर देती हैं। तो वैसा समझना चाहिए कि जैसे मूल रूप से पहले गलत काम करने की वजह से उसके ऊपर बंधन लग गए, पाश से उसको बाँध दिया गया और उसके बाद में फिर शक्ति उसकी क्षीण हो गई तो उसके ऊपर भूत पिशाचों का आक्रमण भी हो गया। इस तरीके से समझना चाहिए। लेकिन मूल रूप जो है PASH PASH जैसे ही कटेंगे तो वैसे ही एनर्जी बहुत सारी बाहर बाहर जो है निकलने लगती है, रिलीज़ होती है। और उससे क्या होता है कि जो छोटी छोटी इस तरीके की समस्याएँ होंगी वैसी सॉल्व हो जाती है। तो किसी भी साधक का ये लक्ष्य होना चाहिए या होता है कि वो पाशों को काटे। अभी PASH को काटने के लिए PASH के बारे में जानकारी बहुत सारी जो है वेदों में दी हुई हैं। तो मैं आपको वो डायरेक्ट वो जानकारियाँ जो हैं वो वेदों में, वेदों की संहिता में दी हुई हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। उनको समझ में आ जाएगा तब उनके जो है इस प्रकार से कि उनका क्या समाधान होता है वो एक अलग विषय होता है। समाधान के विषय में मैं जो Sadhana पत, Sadhana पक्ष के बारे में एक सीरीज़ बना रहा हूँ, प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, उसमें मिलेंगी। साधनाओं के बारे में एक बात तो निश्चित समझ लेना, समझ लेना चाहिए कि जैसे कोई समस्या हो उसका डायरेक्ट सोल्यूशन कभी कभी भी नहीं होता है। जैसे कि मान लीजिए कि धन की समस्या हो तो एक सामान्य जानकारी है लोगों के पास रहती है कि लक्ष्मी Sadhana कर लो सब ठीक हो जाएगा। बिल्कुल वैसा नहीं होगा ये। लक्ष्मी Sadhana तो वो उसकी स्थिति बाद में आएगी, उसके पहले बहुत सारी ऐसी साधनाएँ करनी पड़ जाएँगी कि जो विभिन्न प्रकार के दोष हैं वो ख़त्म हो। ये जीवन के हर समस्या के बारे में भी यही बात रहती है। तो अगर हम जब तक PASH को नहीं काटेंगे, हम सोचें कि हमारे हाँ जो हमारे तत्काल समस्या जो हमारे जीवन चल रही है वो समाप्त हो जाए, वो नहीं हो पाएगी। कितनी भी साधना कर लीजिए नहीं होती है वो। लंबी लंबी साधनाएँ करेंगे, शक्ति साधनाओं में भी लंबी चीज़ें करेंगे तो भी वो भी PASH को ही पहले काटेंगी और बाद में रिजल्ट देंगी, तो उसमें समय बहुत लगता है। और वेद जो है ये बिल्कुल ही मतलब क्योंकि एक प्योर फॉर्म है दिव्य ज्ञान का, शुद्ध रूप है एकदम से, ये जो ज्ञान देते हैं ऑथेंटिक देते हैं और उसमें ज्ञान में ऐसी चीज़ होंगी कि कभी वो फेल नहीं होती। लेकिन तब भी जो वेद सूक्त हैं उनको अगर सीधे सीधे करने की कोशिश करी जाएगी कि एक चलो कि हम एक इस अपने PASH के लिए एक सूक्त को पाठ कर लें और तो उससे समस्या सॉल्व होगी, तो वो भी ऐसा नहीं होगा।
देवी देवता जिनकी कृपा से वो चीज़ें कट रही हैं तो उन देवी देवता की साधना पहले करनी पड़ेगी। इसीलिए मैंने जो वीडियोस बनाए हैं पहले अग्नि देवता के बारे में, भगवान सोम देवता के बारे में, इंद्र देवता के बारे में और अश्विनी कुमार देवता के बारे में और वरुण देवता के बारे में, इन सबों को देखिएगा, इनकी साधना पहले ज़रूरी है, तब इन सबों को सूक्तों को देखना चाहिए, करना चाहिए। ये सब बातें मैंने अपने एक वीडियो है वैदिक जीवन कैसे जिए, उसमें भी ये बात बताई हुई है। तो ये एक महत्वपूर्ण वीडियो है और वेद और गुरु एक महत्वपूर्ण वीडियो है, इनको देख लीजिएगा। तो अब पाश मैं इस इस वाले वीडियो में वो वाले पाश बता रहा हूँ कि कौन सी ऐसी गलतियाँ होती हैं जो कौन सी क्या मतलब जो कई ऐसे पाप होते हैं, कई ऐसे कर्म होते हैं जो कि अच्छे कर्म नहीं कहे जाते हैं, जिसकी वजह से इस प्रकार का पाश हो जाता है कि वो व्यक्ति स्वयं भी बनता है, उसके माता पिता का भी बंधन हो जाता है और उसके पुत्र का भी बंधन हो जाता है। पुत्र मतलब संतान है। तो ये बात बहुत ध्यान रखने की है कि जैसे कि कोई व्यक्ति कुकर्म करता है तो इस बात से ये स्पष्ट हो जाना चाहिए कि उस कुकर्म का जो फल मिलेगा वो अकेला उसी को नहीं मिलेगा, उसके माँ बाप को भी मिलेगा, उसके पुत्र या संतानों को भी मिलेगा और स्वयं को तो मिलेगा ही मिलेगा। ये बात अथर्ववेद संहिता में दी हुई है। तो यह है कि जैसे बहुत जैसे होता है कि पाप जैसे कि अपने बड़ों का नुकसान करना, यानी अगर हो सकता है कि उनको मतलब बहुत ज़्यादा उनको सीवियरली डैमेज करना उनको, तो वो भी वो भी एक पाप होता है, जिसकी वजह से भी ये इफेक्ट पैदा होता है। झूठ बोलने से भी जो लोग बहुत ज़्यादा कहते हैं आदतन झूठे होते हैं, हैबिचुअल लायर्स, कि वो बिना हर लाइन में वो झूठी बोलेंगे वो, तो वो अपने आप को भी बंधन में डाल रहे होते हैं, अपने संतानों को भी डाल रहे होते हैं और माता पिता को भी डाल रहे होते हैं, और स्वयं तो बंधन में रहते ही हैं। इस प्रकार से ये बंधन जकड़ लेता है कि सारी शक्तियाँ जो हैं वो कमज़ोर हो जाती हैं। तो ये एक प्रकार का बंधन हुआ। दूसरा क्या होता है कि जो है एक एक, एक और बंधन होता है कि जिसमें कि जैसे कि दो भाई हो तो उसमें से एक छोटा है एक बड़ा, तो जो छोटे भाई की शादी अगर बड़े भाई से पहले हो जाए तो छोटा भाई जो होगा उसके प्रत्येक शरीर के प्रत्येक अंग का बंधन होगा।
ये एक पाप माना जाता है कि छोटे भाई की शादी पहले हो, बड़े भाई की शादी बाद में हो। तो ये पाप के रूप में माना गया है। ये अथर्ववेद संहिता में लिखा है, उसकी बात बता रहा हूँ, तो आप इसका महत्व समझें। तो उससे क्या होगा, उसके प्रत्येक अंग का बंधन हो जाएगा उस छोटे भाई का, और साथ साथ जो भी अभी मैंने बात बताई, स्वयं का बंधन होगा, उसके पुत्र या संतानों का बंधन होगा, और उसके माँ बाप का भी बंधन हो जाएगा। ये सारे जब ऐसे ही बंधन होंगे तो आप समझ लीजिए कि मन, बुद्धि और चित्त तीनों बन जाएंगे। कोई डिसीजन सही से नहीं ले पाएगा वो। सही बात उसको बताने की कोशिश भी करी जाएगी, जिनके पास ये बंधन होगा वो उसका उल्टा मीनिंग निकालेंगे या तो या उसको करेंगे नहीं, या जो बताने वाला होगा उसको ही विनाश करने में लग जाएंगे। यानी कि वो सही मार्ग उनको जीवन में नहीं मिलेगा, एक लाइन में अगर कहा जाए तो। ये इतने प्रकार के, इतना मतलब खराब प्रकार के बंधन है ये। इसको काटना बहुत मुश्किल होता है। वेदों की शक्तियां हैं जिनसे ही हम काट सकते हैं इसे। और इस सारी चीज़ों के लिए जो है अथर्ववेद संहिता में ही है कि इसको काटने का उपाय जो है वो अग्नि देवता के पास है। तो इसलिए मेरे जो साधना पक्ष के जो वीडियोज़ हैं उसमें जो अग्नि देवता के वीडियोज़ हैं साधना पक्ष में दिए हुए हैं, उनको सारे देख लीजिएगा। साधना पक्ष भाग एक, भाग दो, भाग तीन, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है उन तीनों में अग्नि देवता के साधनात्मक पक्ष के बारे में मैंने बताया। और उस साधना, अग्नि साधना करने से पहले जितने भी वीडियोस हैं अग्नि देवता के, उनके बारे में उनको पूरा सुन लेना सुन लेना चाहिए, जिससे कि उनके बारे में कितनी महत्वपूर्ण जानकारी है वो पता चलेगी। और अग्नि देवता से जुड़ाव होना ज़रूरी है मानसिक रूप से। हालांकि एक चीज़ मैं आपको साधना के रूप में एक बारीकी बता रहा हूँ, जिनके इस प्रकार के बंधन होते हैं उनका कभी मन भी नहीं करेगा अग्नि देवता की तरफ देखने का भी। लेकिन बात तो वही है कि अगर कौन, ये यही तो एक पजल बन जाती है कि जिसको जैसे कि जो दवा देनी है वो दवा की तरफ वो दवा लेना ही नहीं चाहेगा, और वो दवा के बिना ठीक भी नहीं होगा। तो अब ये वक्त कब आएगा कि उसके बुद्धि ऐसी निर्मल हो कि वो उस तरफ देखे। ये सारी चीज़ें उसके सत्कर्मों पर डिपेंड करेंगी। और कब होगा उसका अगर इंतज़ार करने लग जाए तो हो सकता है सालों लग जाएं, हो सकता है पूरे जन्म में भी ना कटे और अगले जन्म में भी ये दोष उस व्यक्ति के साथ ट्रांसफ़र हो जाए, यानी कि नेक्स्ट बर्थ में भी और नेक्स्ट जीवन में भी वो उसको इसी तरीके से दोषों को, दोषों के द्वारा वो परेशान होता रहेगा।
तो इसलिए जितना भी संभव हो अपने मन में, मैंने बोला ना कि ये मन, बुद्धि और चित्त, इसका पूरा समझ लीजिए लॉक हो गए, बंधन हो गया इनका। तो अगर हम मन से चलेंगे, बुद्धि से चलने की कोशिश करेंगे, चित्त से चलेंगे तो हम नहीं पहुंच पाएंगे। तो फिर चले कहाँ से, कहाँ से डिसीजन मेकिंग हो? तो डिसीजन मेकिंग के लिए आप कुछ नहीं, वेद जो सामने लिखा है, जो बता रहे हैं, उनको मान लें। जब हमारी समझ में कुछ नहीं आता तो हम बड़ों की बात मानते हैं या जो विद्वान लोग हैं उनकी बात मानते हैं, तो उसके सहारे हम चलते हैं और कुछ ना कुछ रास्ता बनता है। लेकिन ये बंधन इस प्रकार है कि वो वेद की तरफ भी नहीं जाने देगा। वो कहेगा टोना टुटका कर लो या इसका कर लो, किसी और, मतलब जो भी रास्ता ढूंढना चाहेगा वो, क्योंकि भटकाने के तो एक हज़ार रास्ते भी कम है, सही मार्ग तो आपको एक मिलेगा, दो मिलेंगे, तो वो भटकाने में ही ले जाता है। अब ये पज़ल कब सॉल्व होगी ये तो कम पूर्ण रूप से भाग्य की बात हो जाएगी। लेकिन ये कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये था कि कम से कम लोगों को ये समझ में आए कि ये जो सब जो जो पाप दोषों का वर्णन जिनका वेदों में किया गया, अथर्ववेद संहिता में किया गया है, उनका तो मतलब समझ में आए तो कितने गंभीर पाप है। यूँ तो मैं आपको और सारे चीज़ों के बता दूं कि ये ये भी पाप है, वो भी पाप है, लेकिन जो मैं यहाँ पे इस चैनल में ख़ासतौर पर मैं एकदम प्रामाणिक ज्ञान देने की कोशिश में हूँ कि जो डायरेक्टली आपको वेदों से मिले या ऐसे रिलायबल सोर्सेज से, ऑथेंटिक सोर्सेज से मिले कि जो कि प्योर हो, तो वो दे रहा हूँ। तो अगर ये बात अथर्ववेद संहिता में लिखी है तो इस बात को बहुत गंभीरता से समझना चाहिए। अपनी बल बुद्धि, अपना बुद्धि का जो है उपयोग कम से कम वेद की बुद्धि के सामने नहीं करना चाहिए, या किसी भी एक्स वाई जेड <clears throat> किसी भी एक्स वाई जेड आदमी का या किसी के विचारों का मानने से बजाय अच्छा है कि हम वेदों के जो ज्ञान है और जो वेदों में चीज़ें लिखी हैं उनको मान लें, तभी कुछ आगे शीघ्र रास्ता संभव है। आशा करता हूँ कि आपको सब जानकारी अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।